हाई फ्रेंद्स इस प्रफसर कार्तिक त्रिवेदी वाचिंग में और माई यूडिव चैनल आज अम जो देख रहे हैं वो नाया चप्टर स्टाट कर रहे है रोटरी कंप्रेसर के अंदर आपके एक्जाम के अंदर चार डिवाइस आते है रूट ब्लोर आता है फिर स्क्रू स्क्रूलण आता है उसके बाद स्क्रूल इसक टूटल चार इस आते है तो उसमें यह जो आता है उस में से कोई एक क्वेश्च न से पुछा जाता है साथ मार्स का, इतना ज्यादा कुछ इंपोर्टन्स है नहीं, मैं आपको यहाँ पर डिवाइस बताऊंगा, उसका इमे दिखाऊंगा, आपको वर्किंग समझाऊंगा, तो आपको you have to just remember the figure and you have to write it down in your own words in the exam, so let's start, सबसे पहले start करते है, rotary compressor के अंदर, सबसे quantity of air, जब आपको compress करनी हो, up to 10 bar, तो वहाँ पर जो compressor यूज किया जाता है, वो root blower होता है, अब जब आपको ज्यादा pressure, high pressure पर compress करना है, तब जाके एक प्रेस, तब यह सारे compressors काम नहीं आते, that is, this is used for up to 10 bar pressure, ठीक है, फिर 10 bar से ज्यादा जाना है, तो आपको ओर compressor यूज कर होगे, so यहाँ पर क्या होता है, आपको यह देखो, two rotors, rotor 1, rotor 2 यहाँ पर लिखा हुआ है, rotor 1, and this is rotor 2, so यह जो rotor 1 और rotor 2 देखा है, इस प्रकार की पूरी उसकी image होती है, आप यहाँ पर देखो, इस तरीके का safe होता है, यहाँ पर जो safe होता है, so उसको cyclode or safe बोला जाता है, और यह जो चीज़े उसको rotor भी बोला जाता है, कई-कई बुक में इसको lob भी बोलते है, l-o-b-e, lob, ऐसा भी बोला जाता है, so एक ही चीज़ है, आप उसको rotor बोलो, या फिर lob बोलो, cyclode or safe क्यों होते है, अब दूसरी एक चीज़ यह भी सोच रही है आपको, कि दोनों अलग भी एक rotor होता है, उसको connect किया जाता है, electric motor से, मालो कि यहाँ पे, let us assume कि rotor 1 को हमने connect किया, electric motor से, so electric motor के through rotor 1 को motion मिलेगी, अब rotor 1 को जो motion मिल रही है, वो motion किसको transmit करेगा, rotor 2 को, with the help of what, gear drive, with the help of what, gear drive, so gear drive की मदद से, अगर rotor 1 घुमेगा, तो rotor 2 भी घुमता है, ठीक है, so किसी भी एक rotor को आप electric motor के through power दे सकते है, अब दूसरी चीज, यहाँ पे जो suction होता है, तो यहाँ पे क्या होता है, कि जैसे इसका goal rotation, goal rotation गुमना स्टार्ट हो जाता है, तो क्या होता है, कि एक जगा पे यह vacuum create करता है, so e-sport है, आप जो inlet देखते हो, यहाँ पे vacuum create होता है, इसलिए य इतने स्टेज होते है, फिर उसको discharge किया जाता है, यहाँ बार, discharge walls से, अब यहाँ पे जो discharge होता है, उसका जो pressure होता है, that is more than atmospheric होता है, so suction होता है less than atmospheric में और discharge होता है, more than atmospheric में, ठीक है, तो यह चीज आपको याद राखने की ज़रूरत है, तो इस तरीके से पूरा काम करता है, तो चलो अप सबसे पहले देखते हैं कि यहां पर फॉस्टेज देखते हैं तो फॉस्टेज में क्या होता है let's see what is there in the first stage so first stage के अंदर हम देखते हैं suction so यहां पर आप देख रहे हो suction हो ठीक है so यहां पर पूरी पहली मोशन बताई है आपको के पहली मोशन में आपको suction हो रहा है तो देखो यह अब हम कहा करेंगे ऐसे अब देखो यहां पर पहली चीज़ हम देखेंगे initial part of suction side तो देखो इस तरीके से दो रोटर गुम रहा है एक clockwise गुम रहा है दूसरे की anti clockwise motion है ठीक हम इस तरीके से याद रहना अब अच्छी तरीके से याद रहना अब देखो यहां पर space created हुआ है यह जो आपर स्पेस create हुआ है तो उस जगा पर क्या होगा सक्षन होगा gas का suction होगा या air का suction होगा आपने जो भी fluid वहाँ पर रखा है उसका suction होगा तो यहाँ पर इस side पर suction तो यह जो आपको line वाड़ा पाट दिखा रहा है वो बतार है कि air यहाँ पर suction हुआ air का इतना अब देखो यह किस तरीके से चलेगा पूरा याद रखो एक clockwise rotor 1, rotor 2 anti-clockwise तो अब आप इमेजिन करो अब अपने निवाग में सोचव अब कैसा घुमा होगा तो यह step ऐसे घुमेगा दूसरे stage में और यह step इस साइड तो देखो आप second part देखो आप यहाँ पे इसी जगा पर देखो यह थोड़ा घुमा तो यह किस त सक्षन कब तक चलेगा जब तक यह पूरा का पूरा यह space air से भरनी जाता तब तक यह suction पूरा का पूरा स्टार्ट होगा तो पहले इतना था अब इतना होगा अभी और एक स्टेज बरेगा तो आपको पता है यह clockwise और यह anti-clockwise गुमेगा तो किस तरीके से होगा देखो यह आ चलेगा तो आपको इस तरीके से याद रखना है कहा तक सक्षन होगा जब तक 90 डिग्री नहीं आ जा था था फिर्फ फेस खतम होodelे अप इटकोण इस जुनेगी विए at हो जाएगा तो देखते हैं डिलेवरी फेस ठीक है अब देखो फिर से मैंने आपको बताया था कैसा होगा क्लोकवाइस गुमेगा यह एंटी क्लोकवाइस गुमेगा सोचिए इस तरीके सा गया और एक स्टेप थोड़ा आगे चला जाएगा ठीक है तो आप देख रहे हो यह हाँ पर किस तरीके से होवा तो यहon से अर जो थी अब बार ओना तो यहाँस अब डिश्चाज हुए उसका प्रेसर बढ़े करेगीile तब में कर चाहिए एक चीज का पूरा खाली हो जाएगा जब यह चीज है आए गुमके गुमके हो जाएगी सो यहां तो यहां पर पूरा का पूरा एर था वह कहा निकल गया बहार तो यह डिस्चाज process कैसा हो गया complete हो गया ठीक है तो यहां से पूरा का पूरा एक discharge process है one of the rotor का कैसा हो गया complete हो गया अब देखो यहां पर discharge हो गया ठीक है अब यहां से पूरा का पूरा discharge हो गया आपको समझ में आ रहा है तो अब क्या होगा कि यह डिस्चार्ज होगा, तो अब यहां से क्या स्टार्ट होगा, अब यहां से सक्षन होना स्टार्ट होगा, दूसरे चीज का यहां से सक्षन होना स्टार्ट होगा, उसी तरीके से फिर जब एक का डिस्चार्ज हो रहा होता है, तब दूसरे का क्या होता है, सक्षन होता है, ठी आपको बस एकी चीज दुराना , मैं आपको फिरसे रीपीट करूगा , अपने दीमाग में सोचते जए है , darle को हाँ इस तरीकेसर था करो समजह में आजाएगा यह कोई बहुत बड़ी चीज नहीं होती है, very easy topic है, आपको समझ में आ गया, so this is how the whole root blower will work, I think आपको lecture पसंद आए हो, इसको पसंद आए हो, आपको like करे, share करे, subscribe करे,